Hello everyone, welcome to Suman kitchen. आज बनाएंगे अरबी के पत्तों से पातोड़, या इसे patra भी बोलते हैं। इसे बारिश के मौसम में खाना बहुत ही अच्छा लगता है। हर घर में बारिश के मौसम में ज़रूर ही बनता है। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। यहाँ पे 30 पीस हमने अरबी के पत्ते लिए हैं। अच्छे से इसे धोकर हमने रख दिया है ताकि सारे पानी निकल जाए पत्तों से। तब तक तैयार कर लेते हैं इसके मसाले। तो यहाँ पे दो गांठ हमने लहसुन को छील लिया है और 10 से 12 हरी मिर्च हमने लिया है, दो नींबू लिया है। तो चलिए लहसुन और मिर्च का हम पेस्ट तैयार कर लेते हैं। उसके बाद एक बर्तन में हम डालेंगे एक कटोरी बेसन, यानी ढाई से तीन सौ ग्राम बेसन हमने लिया है। उसके बाद इसमें डालेंगे भुना हुआ एक चम्मच जीरा पाउडर और हल्दी पाउडर डालेंगे वन फोर टी स्पून, ये देखिए। उसके बाद स्वाद के अनुसार इसमें हम नमक डालेंगे और रेड चिली पाउडर भी हम डाल देते हैं इसमें आधी चम्मच। हरी मिर्च भी हमने पीसा है, यहाँ पे रेड चिली पाउडर भी हम डाल रहे हैं। तो आप जितना तीखा पसंद करते हैं उतना डालें। दो से तीन पिंच यहाँ पे हींग डाल देंगे। और अब हम डाल देंगे इसमें हरी मिर्च और लहसुन का जो पेस्ट बनाकर रखा हुआ था। ध्यान रखें कि इसमें लहसुन और हरी मिर्च ज़्यादा पड़ता है। और इसमें जो नींबू था ना उसका जूस निकाल कर हम डाल देंगे। आप चाहें तो यहाँ पे आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका घोल तैयार करेंगे। ज़्यादा पतला घोल नहीं बनाना है, इसलिए थोड़ा-थोड़ा पानी डालें, थोड़ा थिक ही घोल इसका तैयार करेंगे। और आपके पास चावल का आटा है तो दो से तीन चम्मच इसमें डाल दीजिए, जिससे बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा। तो देखिए इतना पतला हमें घोल तैयार करना है। तो चलिए घोल तैयार हो चुका है, बनाते हैं इसका patra. तो एक इस तरीके के चौड़े हम बर्तन लेंगे, जिसका नीचे का जो पोर्शन है ना वो चौड़ा हो, उस पर एक पत्ते को हम रख देंगे इस तरीके से, ये देखिए। और इसके ऊपर हम बेसन का घोल लगाएंगे। तो आप इस तरीके से एक चम्मच से लीजिए और पूरे पत्ते पे कवर कर दीजिए बेसन के घोल से। और चम्मच से नहीं हो पा रहा है तो आप हाथों के हेल्प से भी लगा सकते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा मिर्च होता है बेसन के अंदर, तो हाथों में जलन होने लग जाती है, इसलिए आप चम्मच से लगा सकते हैं तो लगाइए, नहीं तो हाथों से भी बहुत आसानी से आप लगा सकते हैं। तो देखिए थोड़ा सा यहाँ से कट कर देंगे ताकि पत्ता जो है ना अच्छे से यहाँ पे फिट हो जाए, बैठ जाए। तो हमने ऊपर से थोड़ा सा पत्ते को कट कर दिया है, ये देखिए। इस तरीके से बेसन को हमें अच्छे तरीके से पूरे पत्ते पे कवर कर देना है। जितना ज़्यादा बेसन लगाएंगे उतना ही स्वादिष्ट ये बनेगा, यानी कि पत्तों के बीच एक लेयर आएगा बेसन का।
जो खाते टाइम बहुत ही अच्छा स्वादिष्ट लगता है। तो इसी तरीके से एक के ऊपर एक हम पत्ते लगाते जाएंगे और उस पर बेसन लगाते जाएंगे इस तरीके से। और पाँच से छः पत्ते का जब हम लेयर बना लेंगे तो इसका रोल बनाएंगे। तो एक रोल के लिए हम पाँच से छः पत्ते लगा रहे हैं। ज़्यादा मोटा या ज़्यादा पतला रोल नहीं होगा। जितना ज़्यादा मोटा आप रोल बनाना चाहते हैं उतना ज़्यादा आप पत्ते लगा सकते हैं। और पतला रोल चाहिए आपको तो पाँच से छः छः पत्ते ठीक है। तो यहाँ पे दो तरीके के पत्ते आते हैं, एक देसी होता है और एक ये ये जो पत्ते हमने लिया है ये देसी वाला नहीं है। तो ये गले में थोड़ा ज़्यादा मतलब लगता है, जैसे अरबी अपन खाते हैं ना, अरबी की सब्ज़ी, तो गले में थोड़ा सा दिक्कत करता है, उसी तरीके से ये पत्ते भी करता है। तो इसमें आप ज़्यादा नींबू या ज़्यादा आमचूर पाउडर डाल देंगे ना तो गले में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। बेसन के घोल में हमने अलग से एक चम्मच आमचूर पाउडर भी डाला है ताकि गले में बिल्कुल भी दिक्कत ना हो। और यहाँ पे पाँच से छः पत्ते हमने लगा लिए हैं और यहाँ पे बेसन से अच्छे से पत्तों को कवर कर दिया है। तो चलिए अब फोल्ड कर देते हैं। तो सबसे पहले हम साइडों से फोल्ड करेंगे इस तरीके से, ये देखिए, और फिर इस साइड से भी हम करेंगे और इस पे हम थोड़ा सा बेसन लगा लेंगे ताकि पत्ते अच्छे से चिपके और चारों तरफ बेसन रहे। और धीरे धीरे इस तरीके से हम टाइट मोड़ते जाएंगे ताकि बिल्कुल भी खुलने का चांस ना रहे। तो इस तरीके से टाइट आप इसे फोल्ड करेंगे तो बिल्कुल भी खुलेगा भी नहीं। यदि आपको खुलने का चांस लग रहा है तो थोड़ा सा धागा से ऊपर से बांध दीजिए, वैसे भी एक बिल्कुल ही नहीं खुलने वाला है। तो इसी तरीके से सारे पत्तों का रोल बनाकर हम तैयार करेंगे। ये देखिए, ये ज़्यादा मोटा भी नहीं है और ज़्यादा पतला भी नहीं है। तो ये देखिए दूसरा रोल मैं बना रही हूँ और इस तरीके से दोनों साइड से हमें वो पत्तों को पकड़ते हुए फोल्ड करना है। ये देखिए बिल्कुल भी नहीं खुलता है। और इसी तरीके से सारे पत्तों का रोल बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, यदि आपके पत्ते खुल रहे हैं तो आप इससे थोड़ा सा धागे लपेट दीजिए तो बिल्कुल नहीं खुलेंगे। तो चलिए सारे पत्तों को हमने तैयार कर लिया है। अब इसे हम स्टीम करेंगे। तो गैस पे हमने पानी बॉईल होने के लिए रख दिया है एक कढ़ाई के अंदर। ये देखिए यहाँ पे दो से तीन गिलास हमने पानी रख दिया है। अब इस तरीके का एक स्टैंड रख दीजिए या जाली वाला कोई बर्तन है आपके पास तो उसमें ये रख कर रख दीजिए। ये देखिए स्टैंड पे हमने तीन रख दिया है और स्टैंड भर गया है तो एक चम्मच हम इधर लगा देते हैं और बाकी एक दो और बच गए हैं तो ऊपर से रख दूँगी।
और ज़्यादा मोटा ये रोल नहीं बना है तो अच्छे से कुक हो जाएगा। ये देखिए, और इसे 15 से 20 मिनट के लिए हम छोड़ देंगे। 15 से 20 मिनट बाद अच्छे तरीके से ये स्टीम हो चुका है तो एक नाइफ़ से इसे हम चेक कर लेंगे। और ये देखिए बिल्कुल क्लीन निकला है तो ये अच्छे से पक चुका है। तो इसे अब ठंडा होने देते हैं और एक एक करके हम बर्तन में निकाल लेंगे और अच्छे से इसे ठंडा होने देंगे। आप इसे इसी तरीके से भी खा सकते हैं या इसे कट करके आप थोड़ा सा तेल में फ्राई करके खा सकते हैं या थोड़ा सा ऊपर से बेसन में कोट करके फिर फ्राई करके खा सकते हैं। वैसे भी ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी है, अभी आप इसे चाहें तो खा सकते हैं, लेकिन मैं इसे थोड़ा सा कट करके सरसों के तेल में थोड़ा सा इसे फ्राई कर लूँगी, जिससे और भी स्वाद बढ़ जाएगा। तो आप जितना मोटा या जितना पतला कट करना चाहते हैं कट कर सकते हैं। तो एक पीस को हम कट कर रहे हैं। ये देखिए, मैं अंदर से दिखाती हूँ कि इसका बेसन का लेयर आप देख सकते हैं। और इसी तरीके से आप इसे खा सकते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। ये देखिए कितना अच्छा इसका, इसमें बेसन का लेयर दिख रहा है आपको। तो चलिए इसे उठा लेते हैं एक प्लेट में और चलते हैं इसे फ्राई करने के लिए। मुझे तो ऐसे ही बहुत स्वादिष्ट लगता है, लेकिन इसे आप फ्राई करके खाएंगे तो और भी इसका स्वाद बढ़ जाएगा। इसे आप चावल दाल के साथ भी खा सकते हैं या इसे नाश्ते में भी ले सकते हैं। किसी भी तरीके से बहुत हेल्दी भी होता है। तो एक पैन में हम डालेंगे एक चम्मच सरसों का तेल और तेल अच्छे से गर्म होने के बाद इसमें हम एक एक करके जो पीसेज कट करके हमने रखा है उसे डाल देंगे और इसे अलटते पलटते हुए दोनों साइड से थोड़ा सा क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। दो से तीन मिनट लगेगा। मीडियम फ्लेम पे हमने इसे फ्राई किया है और बहुत अच्छे से दोनों तरीक दोनों तरफ से ये क्रिस्पी हो जाएगा। देखिए कलर कितना सुंदर आया है। तो इस तरीके से आप फ्राई करना चाहते हैं या बिना फ्राई किए हुए खाना चाहते हैं या बेसन भी लगाना चाहते हैं तो जिस बेसन से इस पकौड़े को आप बनाए थे उसी में से थोड़ा सा बेसन रख लीजिए और उसी में लगाकर आप फ्राई कर सकते हैं। तो तो ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा।